नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि मैराथन क्लास नंबर 20 के माध्यम से हम व्याख्या सहित करने की कोशिश करेंगे। हम उन सभी प्रश्नों को करते हुए आगे बढ़ रहे हैं जो कहीं ना कहीं पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। सभी प्रश्नों को उनके विद सॉल्यूशन के साथ करने की कोशिश करते हैं ताकि एक प्रश्न से संबंधित कोई और अन्य तथ्य भी परीक्षा में पूछ लिया जाए तो आप आसानी से उनका सही आंसर दे सको। किसी भी स्टेट के अंतर्गत होने वाली टीजीटी पीजीटी हिंदी संबंधी परीक्षा हो या एनटीए नेट की परीक्षा हो या कोई अदर परीक्षा हो जिसमें हिंदी साहित्य संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी विद्यार्थियों के लिए ये क्लास काफ़ी मददगार साबित होगी। पिछले सालों में पूछे गए प्रश्न अर्थात प्री ईयर्स के क्वेश्चनों को हम करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो कर लेते हैं आज की क्लास की शुरुआत, क्योंकि निरंतर अभ्यास ही है सफलता का राज। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर एक से हम कर लेते हैं शुरू। वचन की वक्रता भाव प्रेरित होती है, वह काव्य होती है। तो कथनों से संबंधित आजकल प्रश्न अधिक पूछे जाने लगे हैं परीक्षाओं में, तो इन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमें हमने कथनों और पंक्तियों से संबंधित भी प्रश्नों को करते हुए चलना है। तो वचन की वक्रता भाव प्रेरित होती है, वह काव्य होती है। तो ये कथन किस विद्वान द्वारा कहा गया कथन है? तो ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा कहा गया है कि वचन की वक्रता भाव प्रेरित होती है, वह काव्य होती है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के हिंदी साहित्य में जितने भी कथन हैं वे अपने आप में इम्पोर्टेंट है और कहीं ना कहीं जो है घुमा फिरा कर इन्हीं कथनों को बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। और अन्य विद्वानों द्वारा कहे गए भी कथन भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के कथन अधिक परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है और बार बार शुक्ल जी के जितने भी कथन हैं बार बार रिवाइज करते हुए चलना है ताकि परीक्षा में कोई भी कथन पूछ लिया जाए तो आप आसानी से उनका जो है सही आंसर दे सको। अगर चैनल पर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, तो क्या क्योंकि अगर चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो करोगे तो ही आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहेगा। और वीडियो आपको पसंद आती है, प्रश्न आपको लगता है आपकी परीक्षाओं के लिए ये हेल्पफुल है, तो आप जो है लाइक करते हुए भी आपको चलना है, क्योंकि आपके लाइक से ही मुझे जो है नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन भी मिलता है। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो में पूछा गया है कि सुमेलित कीजिए। एक तरफ उपन्यास दिए गए हैं तो दूसरी तरफ उनके उपन्यासकार दिए गए हैं। तो देख लेते हैं किस उपन्यास का लेखक कौन है। तो मुर्दों का टीला उपन्यास जो है, मुर्दों का टीला जो है रागे राघव जी द्वारा लिखा गया उपन्यास है। डूबते मस्तूल जो है नरेश मेहता जी का उपन्यास है। महाभोज जो है मनु भंडारी जी का उपन्यास है। तो लालटेन की छत जो है निर्मल वर्मा जी का उपन्यास है। तो इन्हीं को हमें मिलान करते हुए देख लेना है हमारा आंसर क्या होगा। तो मुर्दों का टीला हो जाएगा भाई रागे राघव का, ए का हो जाएगा तीन, बी ऑप्शन में हमारा दिया हुआ है लेकिन डी में भी दिया हुआ है तीन। तो देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। डूबते मस्तूल जो है नरेश मेहता मेहता जी का है, तो आंसर हो जाएगा हमारा बी एक। तो इन उपन्यासों को एक बार फिर से हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं, जो कि पिछली परीक्षाओं में जो भी रचनाएं पूछी गई हैं वे बार बार जो है पूछे जाने की संभावना होती है, क्योंकि जितने भी पिछले सालों में पिछले प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कहीं ना कहीं उन्हीं रचनाओं को घुमा फिरा कर जो है अगली परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। सिक्सटी प्लस प्रश्न हमें पिछली परीक्षाओं में से ही देखने को मिलते हैं, ये आप लोगों को सभी को पता ही है। तो देख लेते हैं, उपन्यास एक तरफ है उपन्यास, दूसरे तरफ है उनके उपन्यासकार। मुर्दों का टीला रागे राघव जी का उपन्यास है, डूबते मस्तूल जो उपन्यास है वो नरेश मेहता जी का है, और महाभोज जो है मनु भंडारी जी का उपन्यास है। लालटीन की छत जो है निर्मल वर्मा जी का उपन्यास है। इनमें से कौन सा आचार्य अलंकार संप्रदाय से सम्मिलित नहीं है? अलंकार संप्रदाय में सम्मिलित इनमें में से कौन आचार्य नहीं है, ये आपको बताना है। आंसर हो जाएगा हमारा विश्वनाथ, क्योंकि दंडी, भामा और रुद्रट तीनों के तीनों अलंकार संप्रदाय में सम्मिलित आचार्य है। भाम जो विश्वनाथ जी है वो रस संप्रदाय से संबंध रखते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो देख लेते हैं इनसे जुड़े हुए कुछ और अन्य महत्वपूर्ण बिंदु है। पॉइंट हमारा है आचार्य विश्वनाथ अलंकार संप्रदाय से में सम्मिलित नहीं है, यह रस संप्रदाय में सम्मिलित आचार्य है, जबकि दंडी, भामा और रुद्रट अलंकार संप्रदाय के आचार्य माने जाते हैं। अगर प्रश्न में ये पूछ लिया जाता कि कौन सा जो आचार्य इनमें से रस संप्रदाय से संबंधित है, तो आप लोग विश्वनाथ जी का ना आंसर लगाते, लेकिन यहाँ पर ये पूछा हुआ है कि अलंकार संप्रदाय में शामिल नहीं है, तो है और नहीं को आपको ध्यान से पढ़ते हुए चलना है कि प्रश्न में पूछा क्या गया है, क्योंकि माइनर सी जो हमारी मिस्टेक होती है वहीं हमारा जो है एक नंबर का वहाँ पर हमारा कट जाता है, क्योंकि पॉइंट पॉइंटों से ही हमारा सिलेक्शन होता है कंपटीशन परीक्षाओं में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान से, इनको ध्यान रखते हुए प्रश्नों को करना है। प्रश्नों को आप लोग अगर ध्यान से पढ़ते हो तो तीन चार प्रश्न तो आपको वैसे ही जो है गलत होने से बच जाते हैं, ध्यान से पढ़ने से ही प्रश्न। तो देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर चार, इनमें से कौन सा रचनाकार तार सप्तक में शामिल नहीं है? तो यहाँ पर भी नहीं है पूछा हुआ है। तो तार सप्तक में जो कि अज्ञेय जी द्वारा तार सप्तक का संपादन किया, तो इनमें से जो केदारनाथ सिंह जी हैं वो तार सप्तक के कवि नहीं है, बल्कि प्रभाकर माचवे, मुक्तिबोध और रामविलास शर्मा तीनों तार सप्तक के प्रमुख कवि हैं। तार सप्तक में सात सात कवियों को शामिल किया गया है। जो तार सप्तक का संपादन 1943 में अज्ञेय जी द्वारा किया गया। चारों सप्तकों का संपादन अज्ञेय जी ने ही किया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जो तार सप्तक का संपादन उन्होंने 1943 में, दूसरा सप्तक आया 1951 में, तीसरा आया उन्नीस सौ उनसठ में और चौथा आया उन्नीस सौ उनासी में। इस प्रकार से सभी सप्तकों को जो प्रकार जो ये कब संपादन किया गया इनका समय आपको ध्यान रखना है, क्योंकि किसी भी जो सप्तक का संपादन का समय पूछा जा सकता है परीक्षा में, तो और पीछे पिछली परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है। और इन्हीं को ध्यान में रखते हुए हर एक महत्वपूर्ण बिंदुओं को बारीकी से आपको समझते हुए चलना है। तो देख लेते हैं तार सप्तक के अंतर्गत आने वाले जो प्रमुख कवि हैं वे हैं हमारे गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा, अज्ञेय, मुक्तिबोध, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे और नेमीचंद्र जैन। ये सात कवि तार सप्तक में शामिल है। इसी प्रकार से दूसरे सप्तक में भी सात कवियों को शामिल किया गया है, तीसरे में भी सात कवियों को शामिल किया गया है और चौथे में भी सात सात कवियों को शामिल किया गया है। कुल हमारे सप्तक के अंतर्गत 28 कवि है। तो इन 28 कवियों को आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सा कवि किस सप्तक के अंतर्गत आता है। तो किसी भी सप्तक के कवियों को पूछा जाता है। बढ़ते हैं आगे, सभी अपने आप में इम्पोर्टेंट है। बात करें केदारनाथ सिंह की तो ये सार सब तार सप्तक के कवि न होकर बल्कि तृतीय सप्तक के अंतर्गत आते हैं, जो कि उन्नीस सौ उनसठ में संपादन इसका किया गया। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, पद्मावत के अनुच्छेदों का नाम बताइए। एक जितने भी महाकाव्य है किसी को खंडों में बांटा है तो किसी को अनुच्छेदों में बांटा है, किसी को कांडों में बांटा है तो किसी को सर्गों में। तो पूछा क्या गया है कि पद्मावत को किस में विभाजित किया गया है, यानी कि उसके अनुच्छेदों को क्या कहा गया है, तो उनको खंड कहा गया है। ये भी आपको ध्यान रखना है। पद्मावत जायसी जी की रचना है। पद्मावत हिंदी का महाकाव्य है कि इसकी कथा का पूर्वार्ध लोक प्रचलित तथा काल्पनिक है तथा उत्तरार्ध ऐतिहासिक कहलाता है। इसका नायक राजकुल से संबंधित है और पद्मावत की पूरी कथा बावन सर्गों में, जिन्हें खंड कहा गया है, में विभक्त किया गया है। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, नालंदा नालंद जायसी की कुछ प्रमुख रचनाएं, ये भाई थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है। जायसी जी की प्रमुख रचनाएं हैं हमारे वो है पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरनामा और मसलनामा। ये सभी रचनाएं जायसी जी द्वारा लिखी गई है। किस रचना में कि, किसका वर्णन किया गया है, इनको भी हम प्रश्न उत्तरों के माध्यम से करते हुए आगे बढ़ेंगे। और जो पद्मावत का पहले का भाग जो है वो काल्पनिक माना जाता है और बाद का भाग जो है ऐतिहासिक रहा है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक जयशंकर प्रसाद जी नहीं हैं? इनमें से कौन सी ऐसी कृति है जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद नहीं है? तो आपको ध्यान रखना है कानन कुसुम, ध्रुव स्वामिनी और तितली, इन सभी के लेखक जो हैं जयशंकर प्रसाद जी है। लेकिन चारु चंद्रलेख जयशंकर प्रसाद जी की नहीं बल्कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा लिखित अन्य उपन्यास है बाणभट्ट की आत्मकथा उन्नीस सौ छियालीस में लिखा गया, पुनर्वा उन्नीस सौ तिहत्तर में, अनामा अनामदास का पोता उन्नीस सौ छिहत्तर में इनकी रचित रचना है। और कानन कुसुम, ध्रुव स्वामिनी व तितली के अलावा जयशंकर प्रसाद जी की और अन्य कीर्तियाँ जब हम देखें तो जो है चित्राधार, प्रेम पथिक, करुणालय, महाराणा का महत्व, झरना, आंसू, लहर, कामायनी, सज्जन, कल्याणी, परिणय, प्रायश्चित, राज्यश्री, विशाख, अजातशत्रु, कामना, जन्मेजय का नागयक्ष, स्कंदगुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त जो है आदि माने जाते हैं। और ये एन टी ए नेट की परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर सात, कृष्ण गीतावली नामक काव्य कीर्ति के रचनाकार कौन है? तो कृष्ण गीतावली के रचनाकार आप सभी को पता है तुलसीदास जी है। तो कृष्ण गीतावली नामक काव्य कीर्ति के रचनाकार तुलसीदास जी हैं। इनको अन्य, इनकी जो अन्य काव्य कीर्तियाँ हैं वे है रामलला नछू, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, बरवे राम रामायण, वैराग्य संदीपनी, रामा रामाज्ञा प्रश्न, कवितावली, दोहावली, गीतावली, विनय पत्रिका और रामचरितमानस। इनकी रचनाओं की जो भाषा है वो ब्रज भाषा और अवधी भाषा दोनों रही है। किस रचना की कौन सी भाषा है? ब्रज भाषा, किस रचना की भाषा ब्रज भाषा है और के कौन सी रचना इन्होंने अवधी भाषा में लिखी गई, इनको मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से बता रखा है। रामचरितमानस इनका अवधी भाषा का महाकाव्य है, तो विनय पत्रिका इनकी ब्रज भाषा संबंधी रचना है। तो सभी रचनाओं को मैंने आपको बता रखा है जिसमें वह शब्द आ जाए जिसकी इनकी रचनाओं में, या वह से शुरू हो रचना या फिर वली शब्द आपको देखने को मिले तो वह रचना इनकी ब्रज भाषा की है और अन्य सभी रचनाएं इनकी अवधी भाषा में लिखी गई रचनाएं हैं। जैसे कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका, ये सभी ब्रज भाषा संबंधी रचनाएं हैं इनकी। और रामचरितमानस, रामलला नचु, ये सभी इनकी अवधी भाषा की रचनाएं हैं। तो देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर आठ, जुगुप्सा स्थायी भाव होता है। तो जुगुप्सा स्थायी भाव होता है किस रस का, ये आपको बताना है। तो ये होता है विभत्स रस का। जुगुप्सा स्थायी भाव विभावादि भावों के द्वारा जब परिपक्व व्यवस्था होता है वह विभत्स रस कहलाता है। उत्साह नामक स्थायी भाव जब विभावादि के संयोग से परिपक्व होकर रस रूप में परिणित होता है वह वीर रस कहलाता है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध होता है तथा अद्भुत रस का स्थायी भाव आश्चर्य होता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सा फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता में हिंदी के अध्यापक रहे हैं? तो फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता में हिंदी के अध्यापक रहने वाले जो विद्वान रहे हैं वे हैं हमारे सदल मिश्र जी, जिन्होंने नासिकेतोपाख्यान की रचना की है। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर जो हमारा नौ की ओर अन्य महत्वपूर्ण बिंदु। सन अठारह सौ ईस्वी में कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। इस कॉलेज में भारतीय भाषाओं के प्रोफेसर के रूप में जॉन गिलक्राइस्ट को नियुक्त किया गया। इन्होंने हिंदी शिक्षण के लिए दो भाषा पंडितों जो कि लल्लू लाल और सदल मिश्र जी का नाम आता है की नियुक्ति की गई। लल्लू लाल ने प्रेम सागर तथा सदल मिश्र ने नासिकेतोपाख्यान की रचना की। इन दोनों की रचनाओं भी परीक्षाओं में काफ़ी बार पूछी जाती हैं, बार बार रिपीट होती है। जबकि सदा सुखलाल जी की सुख सागर तथा ईशा अल्लाह खां जी द्वारा लिखी गई रानी केतकी की कहानी प्रमुख रचनाएं हैं। राजा लक्ष्मण सिंह ने प्रजा हितैषी नामक पत्र निकाला और अन्य ऑप्शनों में जो विद्वान दिए गए हैं उनकी रचनाएं भी आप लोगों ने देख ली कि राजा लक्ष्मण सिंह ने प्रजा हितैषी नामक पत्र निकाला। सदा सुखलाल ने जो है सदा सुख सागर सुख सागर नामक जो है रचना रचना लिखी जो कि काफ़ी प्रसिद्ध हुई है। और ईशा अल्लाह की के तो रानी केतकी की कहानी काफ़ी प्रसिद्ध रचना है, ये बार बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। ईशा अल्लाह खा की सद सुख सागर सदा सुख सागर लाल की भाई और लल्लू लाल जी की और सदल मिश्र जी की, इन सभी की रचनाएं परीक्षाओं में बार बार पूछी जाती हैं। हिंदी साहित्य गद्य के विकास में ये चार लेखक लेखकों ने जो है अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। इनके द्वारा ही हिंदी साहित्य गद्य का विकास किया गया था, ऐसा माना जाता है। बढ़ते हैं आगे प्रश्न नंबर दस, परीक्षा गुरु उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो परीक्षा गुरु उपन्यास के रचनाकार नहीं पूछा भाई, यहाँ पर रचनाकाल पूछा हुआ है, माफ़ी चाहूँगी। तो देख लेते हैं, परीक्षा गुरु उपन्यास के रचना काल माना जाता है अठारह सौ बयासी ईस्वी। अठारह सौ बयासी ईस्वी में परीक्षा गुरु नामक जो रचना है वो लिखी गई। एक सेकेंड भाई, परीक्षा गुरु का रचनाकाल जो अठारह सौ बयासी ईस्वी में है और इसके रचनाकार पूछ लिया जाए, रचनाकार, एक सेकंड में, रचनाकार का नाम आएगा लाला श्रीनिवास दास जी द्वारा लिखा गया परीक्षा गुरु, जो कि हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास भी माना जाता है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी इसी उपन परीक्षा गुरु को ही हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास माना है। तो देख लेते हैं और अन्य महत्वपूर्ण बिंदु इनसे जुड़े हुए। तो परीक्षा गुरु उपन्यास का रचना काल जो है अठारह सौ बयासी ईस्वी माना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने परीक्षा गुरु को अंग्रेजी ढंग का हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास माना है। उसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रसाद ने अपने किस नाटक में मुख्यतः नारी मुक्ति की समस्या को उठाया है? तो प्रसाद ने, जयशंकर प्रसाद जी ने अपने ध्रुव स्वामिनी नाटक में नारी मुक्ति की समस्या को उठाया है। इस नाटक में प्रसाद ने जो है तलाक यानी विवाह मुक्त एवं पुनर्विवाह का अधिकार हिंदू स्त्री को नहीं है या नहीं, इस समस्या को बड़े कौशल से प्रस्तुत किया है। प्रसाद द्वारा रचित अन्य नाटक है विशाख, अजातशत्रु, कामना, जन्मेजय का नागयज्ञ और स्कंदगुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त आदि इनके प्रमुख नाटक हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बारह देख लेते हैं। इनको भी हमें सुमेलित करना है कि कौन जो है किस कहानी के प्रवर्तक माने जाते हैं। जैसे कि कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, समांतर कहानी के प्रवर्तक कौन है, अ कहानी के प्रवर्तक कौन है, सचेत कहानी के प्रवर्तक कौन है। तो एक बार हम देख लेते हैं, इनको रिवाइज कर लेते हैं। अ कहानी के प्रवर्तक निम्नलिखित में से माने जाते हैं गंगा प्रसाद विमल। सक्रिय कहानी के प्रवर्तक माने जाते हैं राकेश वत्स और समांतर कहानी के प्रवर्तक कमलेश्वर जी। सचेत कहानी के प्रवर्तक जो है महीप सिंह जी माने जाते हैं। तो इनको एक बार से फिर से रिवाइज कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। तो ए कहानी गंगा प्रसाद विमल, सक्रिय कहानी राकेश वत्स और समांतर कहानी कमलेश्वर और सचेत कहानी महीप सिंह से संबंधित हैं। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर तेरह, सुमेलित कीजिए। इनको भी हमें सुमेलित करना है, देखना है किस पाश्चात्य विद्वानों द्वारा कौन सा ग्रंथ लिखा गया, उनके पुस्तकों को भी, उनके ग्रंथ को भी हम देख लेते हैं। भाई पाश्चात्य विद्वानों से संबंधित भी रचनाएं काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछी जाती हैं, जहाँ पर जो काव्य शास्त्र संबंधी अगर परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं तो पाश्चात्य काव्य शास्त्र से संबंधित एक या दो प्रश्न भी अवश्य ही परीक्षा में पूछ लिया जाता है, तो ये ध्यान रखना है। तो पेरी जो रचना है वो हम कई बार देख चुके हैं। ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लॉन्जाइन्स जी की, सॉरी भाई, ये जो रचना है लॉन्जाइन्स की है। और पोइटिक्स जो रचना है ये रचना जो है अरस्तु जी की है। एथेटिक्स जो रचना है ये रचना जो है एथेटिक्स क्रोचे जी द्वारा लिखी गई। इयोन प्रसिद्ध है, काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। प्लेटो जी का प्रसिद्ध ग्रंथ है। तो एक बार इनके ग्रंथों को और फिर से रिवाइज कर लेते हैं। आंसर हो जाएगा हमारा डी। देख लेते हैं इनको फिर से रिवाइज करते हैं। पेरिपुसुस जो रचना है ये है लॉन्जाइन्स की। पोइटिक्स जो रचना है अरस्तु जी की। एथेटिक्स जो रचना है क्रोचे जी की। इयोन जो रचना है प्लेटो की। उसके बाद बढ़ते हैं आगे प्रश्न नंबर चौदह। प्रस्तुत पंक्तियों के रचयिता कौन है? प्रेम निक, निकेतन श्री बनही आई गोवर्धन धाम ल, लनो सरन चित चाही के जुगुल स्वरूप का ललाम। जो ये पंक्तियाँ हैं ये रसखान जी की प्रसिद्ध पंक्तियाँ हैं। उसके बाद हिंदी के मुसलमान कवियों में रसखान का महत्वपूर्ण स्थान है। दो सौ बावन की वार्ता में जो है इनका उल्लेख दिया गया है। उन्होंने गोस्वामी विठलनाथ जी से वल्लभ संप्रदाय की दीक्षा भी प्राप्त की है। रसखान द्वारा दो रचित जो कृतियाँ है वे अभी उपलब्ध मानी जाती है। एक है प्रेम वाटिका, दूसरी है दान लीला। ये दोनों रचना ही जो इम्पोर्टेंट है, काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछी जाती है। वर्तमान समय में सर्वाधिक प्रचलित जो संकलन है इनका वो है सुजान रसखान। इसमें एक सौ इक्यासी सवैये और सत्रह कवित और बारह दोहे और चार सोरठे संकलित है। ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह। क्रोचे के अभिव्यंजनावाद का संबंध वक्रोक्ति सिद्धांत के साथ मानने वाले विद्वान का नाम बताइए। तो जो क्रोचे का अभिव्यंजनावाद का जो संबंध है वक्रोक्ति सिद्धांत से किस विद्वान ने माना, ये आपको बताना है। तो आंसर हो जाएगा हमारा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा माना गया कि क्रोचे के अभिव्यंजनावाद का संबंध वक्रोक्ति सिद्धांत से है, ये शुक्ल जी के मान द्वारा माना गया। क्रोचे पाश्चात्य जो पाश्चात्य काव्य शास्त्र के अंतर्गत आते हैं और पाश्चात्य दार्शनिक माने जाते हैं। इनके द्वारा रचित महत्वपूर्ण पुस्तक है जो क्रोचे की, जो परीक्षाओं में बार बार पूछी जाती है। ये तीन ग्रंथ है, एक है एस्थेटिक, दूसरा है न्यू एसेज ऑन एस्थेटिक, तीसरा है डिफेंस ऑफ पोइट पोइटर्स। ये सभी रचनाएं क्रोचे जी की हैं। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह। हिंदी नवजागरण को मूलतः बुद्धिवादी और रहस्यवाद विरोध कहने वाले विद्वान कौन है? हिंदी नव जागरण को मूलतः बुद्धिवादी और रहस्यवाद विरोधी कहने वाले विद्वान निम्नलिखित में से रामविलास शर्मा जी माने जाते हैं। हिंदी नवजागरण को मूलतः बुद्धिवादी और रहस्यवाद विरोधी कहने वाले विद्वान रामविलास शर्मा है। डॉक्टर रामविलास शर्मा ने मार्क्सवादी डॉक्टर रामविलास शर्मा जो है वो एक मार्क्सवादी आलोचक माने जाते हैं। उनके द्वारा रचित आलोचनात्मक ग्रंथ है महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण। ये राम रामविलास शर्मा जी द्वारा आलोचनात्मक ग्रंथ का नाम है भाई महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण। फिर है नई कविता और अस्तित्ववाद, हिंदी जाति की का साहित्य, भारतीय सौंदर्य बोध और तुलसीदास। ये सभी जो है इनके आलोचनात्मक ग्रंथ हैं। इनको आपको बार बार रिवाइज कर लेना है। कोई भी ग्रंथ परीक्षा में पूछा जाता है, जा सकता है रामविलास शर्मा जी से संबंधित। बढ़ते हैं आगे। सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का संबंध किस नाटक से है? तो इसका संबंध हमारा है आधे अधूरे नाटक से, जो कि मोहन राकेश जी द्वारा लिखा गया उनका अधूरा नाटक माना जाता है। तो देख लेते हैं आधे अधूरे, सॉरी भाई, मोहन राकेश जी द्वारा लिखा गया उनका नाटक माना जाता है। इसमें सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का जो है वर्णन हुआ है। और आधे अधूरे नाटक, आधे अधूरे नाटक के अन्य पात्र हैं महेंद्र नाथ, जगमोहन, अशोक, जुनेजा, सावित्री इनकी प्रमुख पात्र मानी जाती है आधे अधूरे नाटक की। बिन्नी किन्नी आदि जो है आधे अधूरे नाटक को समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक भी माना जाता है। तो ये तथ्य परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है भाई, परीक्षा में पूछा जा सकता है कि हिंदी जो साहित्य में समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक कौन सा माना जाता है? तो ये माना जाता है आधे अधूरे मोहन राकेश जी द्वारा रचित कि समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इस नाटक को मील का पत्थर भी कहा जाता है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। इस नाटक से संबंधित ये पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से मोहन राकेश के किस नाटक को मील का पत्थर माना गया है? तो आधे अधूरे नाटक को। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अट्ठारह, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर 1955 में राजभाषा आयोग की नियुक्ति की गई? तो आंसर हो जाएगा हमारा 344 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 एक के आधार पर 1955 में राजभाषा आयोग की स्थापना की गई। अनुच्छेद 344 में यह भी कहा गया कि राष्ट्रपति पाँच वर्ष के बाद उसके बाद हर दस वर्ष की समाप्ति पर राजभाषा आयोग का गठन करेगा। और अनुच्छेद 343 में यह कहा कह, कहा गया कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी। ये प्रश्न भी काफ़ी बार पूछा जाता है। संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया? तो ध्यान रखना है 343 में।
तथा भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप भी होगा, 343 में ही कहा गया। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा राम भक्त कवि है? तो इनमें से राम भक्त कवि माने जाते हैं नाभादास। कृष्णदास भी अष्टछाप के कवियों में शामिल है, जो कि अष्टछाप के जो आठ कवि हैं उन्होंने कृष्ण की भक्ति की थी भाई, तो कृष्णदास कृष्ण भक्ति कवि माने जाते हैं। ध्रुवदास और श्री भट्ट भी, और लेकिन नाभादास जो है राम भक्त कवि रहे हैं। इन कवियों में तो नाभादास तुलसीदास जी के समकालीन राम भक्त कवि माने जाते हैं। इनका जन्म जो है अनुमानतः माना गया है भाई संभावित 1570 ईस्वी के आसपास। और नाभादास ने हिंदी काव्य में भक्तमाल परंपरा का शुरू सूत्रपात भी किया है। भक्तमाल परंपरा यानी भक्तमाल नामक रचना इनके द्वारा लिखी गई। उसके बाद कई विद्वानों ने भक्तमाल संबंधी जो भक्तमाल की टीका आदि रचनाएं की, तो भक्त नाभादास ने 1585 ईस्वी के आसपास ब्रज भाषा में भक्तमाल नामक रचना की है। इनके गुरु का नाम है, नाभादास जी के गुरु का नाम भी कई बार पूछा जाता है, तो अग्रदास। उसके बाद बात करें आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 20, एकांकी में संकलन त्रय का आशय बताइए। तो आंसर हो जाएगा हमारा समय स्थान कार्य की एकता। तो एकांकी में संकलन त्रय का आशय स्थान समय कार्य की एकता से माना जाता है। स्थान से तात्पर्य है संपूर्ण घटना एक स्थान पर घटित हो या कम से कम स्थान परिवर्तित हो। समय से तात्पर्य है एकांकी में उतने ही समय की घटना दिखाई जानी चाहिए जितने समय में वास्तविक जीवन में घटित हो सके। अधिक समय अंतराल वर्षों का नहीं होना चाहिए, यानी अधिक समय का जो समय एकांकी में जो है ये एक तरह से कहा जाए तो सही नहीं माना जाता। कार्य में कार्य से तात्पर्य माना है कार्य एकांकी में प्रासंगिक कथाओं को स्थान नहीं दिया जाना चाहिए। कार्य व्यापार के क्रम को बनाए रखना चाहिए। रामकुमार वर्मा संकलन त्रय को एकांकी की आत्मा मानते हैं। ये पूछा जा सकता है संकलन त्रय को एकांकी की आत्मा मानने वाले विद्वान कौन है, तो आपको ध्यान रखना है रामकुमार वर्मा। उनके अभाव से श्रेष्ठ एकांकी की रचना संभव नहीं है। तो इन सभी को जो है इनके सभी के अभाव से समय स्थान व कार्य की एकता, इनके संकलन त्रय के अभाव से जो है एकांकी की रचना संभव नहीं मानी जाती है, ऐसा माना जाता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर 21, निम्नलिखित संत कवियों में से कौन संत कवि पढ़ा लिखा नहीं था? तो पढ़ा लिखा था भाई, नहीं था नहीं पूछा जाए, पढ़ा लिखा नहीं था अगर ये पूछ लिया जाए, अनपढ़ थे जिसे जो है पढ़ना लिखना नहीं आता था, वो थे हमारे कबीरदास जी। और अगर ये पूछ लिया जाए पढ़ा लिखा था वो ये, तो वे हमारे सुंदरदास जी का नाम आएगा। तो कौन सा कवि संत कवि पढ़े लिखे कवि थे, तो वे थे हमारे सुंदरदास जी। और सबसे सुंदर भी यही यही कवि माने जाते थे। तो सुंदरदास छोटी आयु में ही संत दादू के शिष्य बनकर अध्ययन के लिए काशी चले गए थे और इन्होंने व्याकरण, दर्शन, साहित्य, वेदांत और पुराणों का गंभीर अध्ययन भी किया था। उन्हें फारसी भाषा का भी ज्ञान प्राप्त था। उनके द्वारा विरचित छोटे बड़े बयालीस ग्रंथों की चर्चा होती है और इनका प्रकाशन सुंदर ग्रंथावली नाम से हो चुका था। इनकी रचनाओं में सुंदर विलास विशेष महत्वपूर्ण रचना इनकी मानी जाती है। उन्होंने श्रृंगार रस का खुलकर विरोध किया। ये पॉइंट कई बार पूछा जाता है, निम्नलिखित में से किस संत कवि ने श्रृंगार रस का खुलकर विरोध किया है? तो वह नाम आता है हमारा सुंदरदास जी का। दादू दयाल की रचनाओं का संकलन हर हरडे वाणी नाम से भी इन्होंने किया और रैदास की रचनाओं का संकलन रविदास की वाणी नाम से तथा कबीरदास जी की रचनाओं का संकलन बीजक नाम से किया गया। इनके तीन भाग है, साखी शब्द रमैणी कबीरदास जी की जो रचना है बीजक नाम से, जिसकी कबीरदास की जो रचनाओं का संकलन किया गया बीजक नाम से, उनके तीन भाग माने जाते हैं, साखी शब्द रमैणी। और साखी शब्द रमैणी की अपनी अपनी विशेषताएं होती है, किस किन को दोहों में लिखा गया, किसकी भाषा क्या रही, ये सभी हम प्रश्न उत्तरों के माध्यम से करते हुए बार बार रिवाइज करते हुए बढ़ेंगे। तो देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर बाईस, निम्नलिखित उपन्यासों को प्रथम प्रकाशन के वर्ष के अनुसार पहले से बाद के अनुक्रम में लगाइए। यानी हमें इन उपन्यासों का प्रकाशन क्रम के अनुसार इनको लगाना है। तो देख लेते हैं, सबसे पहले आएगा इनमें मैला, सॉरी भाई, सबसे पहले आएगा इनमें आपका, सॉरी भाई, इन बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा लिखा गया। फिर मैला आंचल उन्नीस सौ चौवन में जो फणीश्वर नाथ रेणु जी द्वारा लिखा गया उपन्यास आएगा। फिर आपका बंटी मनु भंडारी जी द्वारा लिखा गया उपन्यास आएगा। फिर आएगा सूखा बरगद, फिर आएगा काशी काशी। इस प्रकार से इनको हमें क्रम वाइज लगाना है। तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म बताइए। तो पश्चिमी हिंदी की हमें दो बोलियों का सही युग्म बताना है। तो जहाँ पर अवधी, बघेली व छत्तीसगढ़ी होगी वे हमारी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आगे आएगी। तो तीनों ऑप्शन में हमारे इस प्रकार से देखने को मिली है। यहाँ पर भी अवधी है, यहाँ पर छत्तीसगढ़ी है, ये है बघेली जो कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, ये तीनों बोलियाँ। लेकिन खड़ी बोली और बुंदेली ये हमारी पश्चिमी हिंदी की बोलियाँ है। पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति शौरसेनी अपभ्रंश से हुई। पश्चिमी हिंदी भाषा का सबसे बड़ा उपवर्ग जिसका चरित्र अम्बाला से कानपुर तक तथा देहरादून से महाराष्ट्र तक विकसित है। पश्चिमी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत पांच बोलियां शामिल हैं। कौन कौन सी देख लेते हैं, क्योंकि पूछ लिया जाता है निम्नलिखित में से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है या नहीं आती, तो आपको ध्यान रखना है ब्रजभाषा, कन्नौजी, खड़ी बोली, बुंदेली और हरियाणवी। अगर इनका नाम आए तो ये सभी बोलियां पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आएंगी, जो कि शौरसेनी अपभ्रंश से विकसित हुई। उसके बाद देखते हैं आगे प्रश्न नंबर चौबीस, इनमें से किस बोली का बिहार बिहारी हिंदी से संबंध नहीं है? इनमें से कौन सी ऐसी बोली है जिसका संबंध बिहारी हिंदी से नहीं है? वो है हमारी अवधी। अवधी का संबंध बिहारी हिंदी से नहीं है, बल्कि ये है पूर्वी हिंदी की बोली, ये आपको पता ही है। बिहारी हिंदी का विकास अर्धमागधी से हुआ है। भोजपुरी, मगही और मैथिली तीनों के तीनों ये जो बोलियां हैं ये बिहारी हिंदी से संबंध रखती है, जिसे दो वर्गों में बांटा गया है, पूर्वी बिहारी और पश्चिमी बिहारी। अर्धमागधी से जो है बिहारी हिंदी का अब अर्धमाग सॉरी भाई अर्धमा अर्धमागधी से पूर्वी हिंदी का विकास हुआ, तो मागधी अपभ्रंश से जो है बिहारी हिंदी का विकास हुआ। और बिहारी हिंदी का जो विकास हुआ अर्धमागधी से, इसे दो भागों में बांटा गया, पूर्वी बिहारी और पश्चिमी बिहारी में विभाजित किया। पूर्वी बिहारी में दो बोलियां आएगी, मगही और मैथिली। जो कि मगही और मैथिली ये पूछ लिया जाए इनमें पूर्वी बिहारी की बोलियां कौन सी है, तो मगही और मैथिली। और जो ये भोजपुरी है ये पश्चिमी बिहारी के अंतर्गत वाली बोली है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दोहा या दोहा मूलतः किस भाषा का छंद है, ये हम कई बार पढ़ चुके हैं। अपभ्रंश भाषा का ये छंद है और प्राकृत का बोध होता है गाहा या गाथा कहने से। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर एक सेकंड भाई, प्रश्न नंबर हमारे चौबीस पच्चीस, ये थोड़ी प्रश्न में थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक के कारण प्रश्नों की संख्या में गड़बड़ हो गई भाई, कोई बात नहीं, देख लेते हैं। संदेश रहु शिव तरहु कहो ये जो कहना ही असमर्थ भवन पिय इकती ही बिल बिलई बेहुई समाना हत्या, ये जो पंक्तियाँ हैं ये अपभ्रंश भाषा की पंक्तियाँ भाई, इसलिए ये पढ़ने में जो है कठिनाई हो रही है। तो अपभ्रंश भाषा हमें जो है हमें अभी तक हमारे हिंदी में अभी तक हमने पढ़ी नहीं है। तो ये जो पंक्तियाँ यहाँ पर दी गई है तो ये हेमचंद्र जी की पंक्तियाँ है, ये सॉरी भाई अब्दुल रहमान जी की पंक्तियाँ हैं। हेमचंद्र जी द्वारा अपभ्रंश का व्याकरण लिखा गया, माफ़ी चाहूँगी इसके ये जो पंक्तियाँ अगर परीक्षा में ये पंक्ति काफ़ी बार पूछी जाती है तो अब्दुल रहमान जी द्वारा लिखी गई है, जो कि संदेश रासक नामक ग्रंथ से ली गई है। और संदेश रासक जो ग्रंथ है इनका वो खंड काव्य संबंधी ग्रंथ है, ये भी कई बार पूछा जाता है। अब्दुल रहमान का जो है संदेश रासक किस प्रकार का ग्रंथ है? तो खंड काव्य है इनका, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इनमें से कौन सा कथन असत्य है ये आपको बताना है। चिंतामणि रीति मुक्त धारा के कवि है, रीति मुक्त धारा के असत्य कथन हमारा यही हो जाएगा, क्योंकि भाई चिंतामणि रीति मुक्त नहीं है बल्कि रीतिबद्ध धारा के कवि हैं। रीतिबद्ध धारा के कवियों में आते हैं शामिल है। और चिंतामणि को आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने रीति काल का प्रवर्तक कवि भी माना है, शुक्ल जी द्वारा माना गया है, ये आपको ध्यान रखना है। बिहारी से रीति सिद्ध काव्य धारा के अंतर्गत आते हैं, ये बिल्कुल सही है। रीतिबद्ध धारा कवियों को आचार्य कवि कहा जाता है, बिल्कुल सही है। रीतिबद्ध धारा के कवियों ने लक्षण ग्रंथों की रचना की, ये भी बिल्कुल सही है। ये तीनों कथन हमारे सही है, लेकिन चिंतामणि रीति मुक्त के अंतर्गत नहीं बल्कि रीतिबद्ध कवियों में शामिल है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य के उत्तर मध्यकाल के लिए कौन सा नाम उपयुक्त माना है? तो रामकुमार वर्मा ने उत्तर मध्यकाल यहाँ पर होगा हमारा रीतिकाल। रीतिकाल को डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने उत्तर मध्यकाल कहा, सॉरी भाई उत्तर मध्यकाल जो है हम रीतिकाल को मानते हैं, तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने उत्तर मध्यकाल को जो है रीतिकाल का नाम दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का आरंभ छह सौ तिरानवे ईस्वी से माना है। राम कुमार वर्मा ने पंद्रह सितंबर, राम कुमार वर्मा जी पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ पाँच में इनका जन्म हुआ, उन्नीस सौ नब्बे में इनकी मृत्यु हो गई। हिंदी के सुप्रसिद्ध साहित्यकार, व्यंग्यकार और हास्य कवियों के रूप में ये जाने जाते हैं। राम कुमार वर्मा को हिंदी एकांकी का जनक भी माना जाता है। राम कुमार वर्मा को साहित्य व शिक्षा के क्षेत्र में उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। राम कुमार वर्मा के काव्य में रहस्यवाद और छायावाद की झलक भी हमें मिलती है। और जो डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने उत्तर मध्यकाल को जो क्या नाम दिया है ये आप लोगों ने देख ही लिया, रीतिकाल कहा है। यानी कि हमारा जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसको जैसे कि अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग कालखंडों में विभाजित किया गया है। जैसे कि हम देखें तो आदिकाल आएगा, फिर हमारा मध्यकाल, फिर आधुनिक काल। मध्यकाल को दो भागों में बांटा गया है। पहला पूर्व भाग आएगा इनका उत्तर मध्यकाल, सॉरी भाई पूर्व, पूर्व मध्यकाल आएगा हमारा, मध्यकाल का नाम आएगा भक्ति काल का, तो भक्ति काल कहा जाता है पूर्व मध्यकाल को। और जो है उत्तर मध्यकाल कहा जाता है रीति काल को। इस प्रकार से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तो ये ध्यान रखना है। राम कुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य के उत्तर मध्यकाल को जो है रीति काल का को का नाम जो है उपयुक्त माना है। उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल का नाम दिया है डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 28। और हर एक विद्वानों ने अपने अपने अनुसार हिंदी साहित्य के कालखंडों को विभाजित किया है और उन कालखंडों का नामकरण भी अपने अपने अनुसार दिया हुआ है। जैसे कि आदिकाल का नामकरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है वीर गाथा काल कहा है, तो आधुनिक काल का नाम उन्होंने गद्य काल रखा है, प्रवृत्ति के आधार पर कहा है। इसी प्रकार से आदिकाल को भी अलग-अलग नामों से अलग-अलग विद्वानों ने संबोधित किया है और रीतिकाल को भी इसी प्रकार से किसी ने कलाकाल कहा है तो किसी ने जैसे त्रिलोचन ने रीतिकाल को अंधकार काल का नाम ही दे दिया। रीतिकाल कहने वाले भी काफ़ी विद्वान हुए, जैसे डॉक्टर नगेंद्र ने भी रीतिकाल कहा है, लेकिन राम कुमार वर्मा ने भी रीतिकाल उपयुक्त माना है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी रीतिकाल का को का नाम ही रीति रीतिकाल ही दिया है, क्योंकि उन्होंने प्रवृत्ति के आधार पर दिया हुआ है सभी कालों के नामकरण को। देखते हैं आगे प्रश्न नंबर 28, इनमें से कौन सा इटावा का निवासी नहीं है? इटावा सॉरी भाई इटावा का निवासी माना जाता है, है और नहीं में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तो ध्यान रखना है प्रश्न में पूछा क्या गया है, क्योंकि कई प्रश्न हम नहीं से संबंधित जब हम अधिक पढ़ने लग जाते हैं तो हमारे जो है माइंड में इसी प्रकार से पर जब हम प्रश्नों को पढ़ते हैं तो ऐसा ही लगता है कि इसमें यही पूछा हुआ है, नहीं है। तो इटावा का जो निवासी है वो आप सभी को पता है, रीतिकाल के रीतिबद्ध कवि देव कवि को माना जाता है। संवत 1700 ईस्वी से लेकर 1900 ईस्वी के मध्य के रीतिकाल या उत्तर मध्यकाल का नाम जाना जाता है। और मिश्र बंधुओं ने रीतिकाल को अलंकृत काल नाम कहा है। रीतिकाल को श्रृंगार की प्रधानता रही है इसमें। और रीतिकाल में कवियों को, को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, रीतिबद्ध, रीतिमुक्त और रीतिसिद्ध। ये आप सभी को पता है। रीतिबद्ध के कवियों में शामिल है केशव, चिंतामणि, भिखारी दास, देव, मतीराम और पद्माकर आदि। उसके बाद रीतिमुक्त कवियों में शामिल है घनानंद बोधा ठाकुर, घनानंद बोधा एक विद्वान का और आएगा, एक कवि का आलम, घनानंद बोधा, आलम, ठाकुर और द्विजदेव, ये सभी कवि जो है रीति मुक्त कवियों में शामिल है। और रीति सिद्ध कवियों में शामिल है बिहारी का नाम सर, सबसे अधिक आता है, सबसे प्रसिद्ध कवि रही है रीति सिद्ध कवियों में बिहारी जी। फिर सेनापति का भी नाम आता है, वृंद कवि और बेनी वाजपेयी, ये सभी कवि रीति सिद्ध कवियों में शामिल है। परीक्षा में ये पूछा जाता है प्रश्न कई बार कि इनमें से रीति सिद्ध कवियों में शामिल कौन नहीं है, तो आप इन सभी कवियों को नाम दें।
अगला प्रश्न है एक हमारा पंक्तियों से संबंधित। भूले बिसरे सब एक सम, सो जो लो बोलत नाही, जान परत के कापिक ऋतु बसंत के माही। ये पंक्ति, इन पंक्तियों के जो रीतिकालीन पंक्तियों के जो ब्रज भाषा में रचित ये पंक्तियाँ हैं, इनके रचनाकार है वृंद कवि। इस दोहे का भावार्थ भी देख लेते हैं। जब तक कोई व्यक्ति बोलता नहीं है तब तक उसके भले या बुरे होने का पता नहीं चलता। बाहर से सब एक जैसे ही दिखाई पड़ते हैं, लेकिन जब वे बोलते हैं तब उनके भले बुरे होने का हमें पता चलता है। वरन वृंद कवि के जो दोहे नीतिपरक दोहे होते हैं, इनमें ज्ञान और नीति की बातें सरल और आकर्षक भाषा में समझाई गई हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पता नहीं भैया हमारा कौन सा चला हुआ है, तो देख लेते हैं आगे। रस निष्पत्ति के संदर्भ में भुक्तिवाद किस आचार्य का मत है? तो भुक्तिवाद जो मत है वो रस निष्पत्ति के संबंध में वो है हमारे भट्टनायक का। रस के चार प्रमुख व्याख्याता हुए हैं, ये अभिनव गुप्त, शंकुक और जो है भट्टनायक और भट्टलोलट, ये शंकुक है भाई। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, अगला और अन्य महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं। भुक्तिवाद भट्टनायक का मत है। रस निष्पत्ति के संबंध में चार मत माने गए हैं। भट्टलोलट का जो मत है वो उत्पत्तिवाद या आरोपवाद माना जाता है। आचार्य शंकुक का मत अनुमतिवाद माना जाता है। भट्टनायक का जो है भुक्तिवाद माना जाता है और अभिनव गुप्त का अभिव्यक्तिवाद माना जाता है। ये सभी जो हमारे रस के व्याख्याता हैं उनके जो है रस निष्पत्ति से ये संबंधित जो रखते हैं उनके मत यहाँ पर दिए गए हैं। अगर वही वीडियो आपको पसंद आती है, लगता है आपकी परीक्षाओं के लिए ये प्रश्न हेल्पफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक करते हुए चले, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का भी मोटिवेशन मिलता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अंधेरे में कविता को लावा किसने कहा? तो अंधेरे में जो अग, जो मुक्तिबोध जी द्वारा लिखी गई कविता है अंधेरे में, इस कविता को लावा किसने कहा? तो ये लावा कहने वाले विद्वान है प्रभाकर माचवे। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। राग दरबारी उपन्यास में वर्णित गांव है, तो कौन सा गांव राग राग दरबारी उपन्यास से संबंधित है? वो है शिवपालगंज। राग दरबारी विख्यात हिंदी साहित्यकार श्री लाल शुक्ल जी का प्रसिद्ध व्यंग्य रचना मानी जाती है और इसके लिए उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। यह ऐसा उपन्यास है जो शिवपाल गांव की कथा के माध्यम से आधुनिक भारतीय जीवन की मूल्यहीनता को जो सहजता से अनावृत करता है। उसके बाद बात करें आगे प्रश्न नंबर तैंतीस।
हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित पहला उपन्यास कौन सा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जो ये सभी उपन्यास वैसे हजारी प्रसाद द्विवेदी के ही है, पुनर्वा, चारुचंद लेख और अनामा अनामदास का पोथा, लेकिन बाणभट्ट की आत्मकथा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित इनका पहला उपन्यास माना जाता है। उनका ये प्रथम ऐतिहासिक हिंदी उपन्यास भी माना जाता है। बाणभट्ट, भटिनी और निपुणिका इनके प्रमुख तीन पात्र हैं। इस इस पुस्तक का जो प्रथम प्रकाशन वर्ष है वो उन्नीस सौ छियालीस छियालीस में राजकमल जी द्वारा प्रकाशन किया गया। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न नंबर चौंतीस, महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास इनमें से कौन सा है? इनमें से महात्मा गांधी के जीवन पर जो आधारित उपन्यास है वो है पहला मिटिया, जो कि गिरिराज किशोर जी द्वारा रचित हिंदी का उपन्यास है, जिसमें महात्मा गांधी के जीवन पर आधारित उपन्यास इन्होंने लिखा है और इसके नायक है मोहनदास। कई बार ये पूछ लिया जाता है मोहनदास किस उपन्यास के नायक है, तो पहला गिरमिटिया जो कि गिरिराज जी द्वारा लिखा गया हिंदी का उपन्यास माना जाता है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर पैंतीस देख लेते हैं भाई। पीली आंधी उपन्यास की लेखिका कौन है? तो पीली आंधी जो उपन्यास है वो उसकी जो लिखी गई वो प्रभा खैतान जी है इसकी लेखिका। पीली आंधी उपन्यास की लेखिका प्रभा खैतान जी द्वारा। और अन्य उपन्यास है आओ पेपे घर चले, छिन्नमत्ता, पीली आंधी, अग्निसंभवा, तालाबंदी, अपने अपने चेहरे। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, घुमक्कड़ शास्त्र यात्रावृत्त के लेखक कौन है? तो घुमक्कड़ शास्त्र के यात्रा जो यात्रावृत्त लिखा है वो लिखा है राहुल सांकृत्यायन ने। राहुल का मान राहुल सांकृत्यायन का मानना है था कि घुमक्कड़ी मान मानव मन की मुक्ति का साधन होने के साथ साथ अपने क्षितिज विस्तार का भी साधन है। उन्होंने कहा था कि कमर बांध लो भावो भावी घुमक्कड़ो, संसार तुम्हारे स्वागत के लिए बेकरार है। ये कथन पूछ लिया जाता है कई बार परीक्षा में किसके द्वारा कहा गया है, तो आपको ध्यान रखना है राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा। राहुल ने अपनी यात्रा के अनुभव को आत्मसात करते हुए घुमक्कड़ शास्त्र नामक ग्रंथ की रचना की है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न, गोवध निवारण की भावना से लिखा गया उपन्यास कौन है? गोवध निवारण की समस्या की भावना से लिखा गया जो उपन्यास है वो है हमारा निशाई हिंदू, जो कि राधा कृष्ण दास जी द्वारा लिखा गया। अठारह सौ नवासी ईस्वी में लिखित यह उपन्यास निशाई हिंदू हिंदुओं की निशायता और मुसलमानों की धार्मिक कट्टरता का चित्रण इसमें प्रस्तुत होता है तथा यह गोवध निवारण की भावना से लिखा गया उपन्यास है। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर अड़तीस, विनायक किस उपन्यास का पात्र है? तो विनायक हमने देखा था नूतन ब्रह्मचारी जी का, जो सॉरी भाई नूतन ब्रह्मचारी जो कि बालकृष्ण भट्ट जी का जो उपन्यास है उसका पात्र माना जाता है। विनायक कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। और विनायक नाम से जो एक उपन्यास भी लिखा है रमेश शाह जी ने, जो कि 2014 में इसे साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। बारह बरस ले कुकर जिए अरु सोलह लो जिए सियार, इन पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो जगनिक जी द्वारा लिखी गई ये पंक्तियाँ। इसके रचयिता कवि जगनिक है। परमाल रासो बारहवीं शताब्दी की रचना है और आदिकालीन हिंदी साहित्य के वीर गाथात्मक रासो काव्य माना जाता है। आज के समय में परमाल रासो का केवल आल्य खंड ही उपलब्ध है। हालांकि इस रचना के काल के विषय में काफ़ी मतभेद है। कहीं पर वे बारहवीं शताब्दी के है तो कहीं पर सोलहवीं शताब्दी की रचना कही जाती है। कवि जगनिक और कालिंजर और महोबा के राजा परमाल के दरबारी कवि माने जाते हैं। उसके बाद देख लेते हैं आगे। आदिकालीन रासो साहित्य की प्रमुख प्रवृत्तियों के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इन आदिकालीन प्रवृत्तियों में हमें देखने को मिलता है इस साहित्य में राष्ट्र प्रेम का सुंदर चित्रण किया गया है। अगर ये होता सुंदर चित्रण नहीं किया गया तो हमारा ऑप्शन ये सही होता, वरना ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर आदिकालीन साहित्य में जो हमें राष्ट्रीयता की संकुच राष्ट्रीयता की भावना देखने को मिलती है। प्रत्येक राजा अपने अपने राज्य में ही खुश होते हैं, वे एक दूसरे के राज्य राज्य को हड़पने की कोशिश करते हैं, ना कि पूरे राष्ट्र को एक मानते हैं। तो इस प्रकार से राष्ट्रीय प्रेम इनमें देखने को नहीं मिलता। बढ़ते हैं आगे। युद्धों का सजीव चित्रण इस साहित्य में अनंत विशेषता है, बिल्कुल सही। इसमें शौर्य और विलासता का स्वभाव और जीवंत चित्रण हुआ, बिल्कुल सही है। श्रृंगार और रस, वीर रस का एक साथ चित्रण हमें पृथ्वीराज रासो में देखने को मिलता ही है। देख लेते हैं आगे, ये भी बिल्कुल हमारा सही कथन है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल रासो शब्द का संबंध किस शब्द से माना है? तो रासो शब्द का संबंध शुक्ल ने रसायन से माना है। तो अलग अलग विद्वानों ने रासो शब्द का संबंध अलग अलग शब्दों से माना है। तो रास से किसने माना, रसिक से किसने माना, रस से कि, किसने माना, इस प्रकार से हमें देख लेना है, क्योंकि किसी भी विद्वान के अनुसार पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से जो रसिक से रासो शब्द का संबंध किस विद्वान ने माना, तो जैसे कि नरोत्तम दास स्वामी। तो शुक्ल जी ने रासो शब्द का जो संबंध है वो रसायन से माना है। और बीसल देव रासो ग्रंथ के आधार पर उन, उन्होंने रसायन शब्द जब बार बार आया तो हमारी समझ में रसायन शब्द होते होते रास हो गया, ऐसा माना है शुक्ल जी के अनुसार। और रास से मानने वाले विद्वान हैं।
वे है गौरी शंकर ओझा जी। उसके बाद जो है रासक से माना है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। और रासो अगर ये पूछ लिया जाए अगर परीक्षा में कि रासो शब्द से जो रासक शब्द से, सॉरी भाई, रासो शब्द का जो संबंध, रासो शब्द की उत्पत्ति जो है किस शब्द से मानी जाती है, तो सर्वमान्य तौर पर हम आंसर लगाएंगे रासक से भी, रासक से ही रासो शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है। यह हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार भी माना गया और सर्वमान्य भी यही रहेगा। तो सर्वमान्य तौर पर भी अगर पूछ लिया जाए रासक शब्द की उत्पत्ति तो रासक से ही मानी जाती है। इस प्रकार से हर एक प्रश्नों को आपको समझ के साथ करना है। परीक्षा में किसी भी प्रकार से प्रश्नों को घुमा फिरा कर पूछा जा सकता है, इसलिए हमने इस सीरीज को चलाया हुआ है विद सॉल्यूशन के साथ प्रश्नों करने की, ताकि परीक्षा में जब आप बैठो तो आपको ये लगे कि हर एक प्रश्न आपको कहीं ना कहीं ये हमारा पढ़ा, हमारे पढ़े हुए ही तथ्य है परीक्षा में पूछे गई है, हमारा पढ़ा हुआ है। तो जब तथ्यों की आप बार बार रिवीजन करोगे, पिछले सालों में पूछे गए प्रश्नों को विद सॉल्यूशन के साथ करोगे, तो ही आप लोग जो है परीक्षा में प्रश्नों को सही कर पाओगे। तो ऐसा मेरा मानना है। तथ्यों की बार बार रिवीजन, ट्रिक पर मैं बहुत ही कम विश्वास करती हूँ, अधिक रिवीजन ही हमें सफलता दिलाती है, निरंतर अभ्यास ही होता है सफलता का राज। तो अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो एक बार फिर से मैं आपको कहना चाहूँगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट अवश्य किया करो, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन भी मिलता है। देख लेते हैं आगे अगला प्रश्न हमारा प्रश्न नंबर बयालीस, हजारी प्रसाद द्विवेदी किसके किसे हिंदी के प्रथम कवि मानते हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी जी के अनुसार हिंदी का प्रथम कवि कौन माना जाता है? क्योंकि अलग अलग विद्वानों ने हिंदी का प्रथम कवि अलग अलग जो है विद्वान अलग अलग साहित्यकारों को माना है, तो लेखकों को माना है। तो अलग अलग हिंदी का प्रथम कवि किस विद्वान के अनुसार किसे माना गया है ये भी हम देख लेते हैं। आज की क्लास में लगभग हम पचास प्रश्नों को कर चुके हैं भाई, बीच में प्रश्नों की संख्या में गड़बड़ होने के कारण हम अच्छे से काउंट नहीं कर पाए। तो आज का ये हमारा अंतिम प्रश्न है। लगभग जो है पचास प्रश्नों का करने का हमारा जो टारगेट था आज, तो शायद ही हमने पचास प्रश्नों को आज की क्लास में कंप्लीट कर ही लिया है। तो देख लेते हैं आज का हमारा अंतिम प्रश्न, हजारी प्रसाद द्विवेदी किसे हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं? तो आंसर होगा हमारा अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान को हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी का प्रथम कवि मानते हैं। सरहप्पा को माना राहुल सांकृत्यायन ने, शंभू को माना राम कुमार वर्मा ने, पुष्यदंत को माना शिव सिंह सेंगर ने, और जो है ये भैया हमारा थोड़ा सा यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक होने के कारण ये लाइनें टाइप हो गई है, तो कोई बात नहीं। तो आज की क्लास के अंतर्गत हमारे केवल इतने ही प्रश्न थे, लगभग के हमने पचास प्रश्नों को तक हमने कंप्लीट कर लिया है। इसी तरह हर रोज़ हिंदी विषय से संबंधित अधिक से अधिक जो प्रश्नों का अभ्यास करते हुए हिंदी विषय से संबंधित अधिक से अधिक परीक्षा में पूछे गए महत्वपूर्ण बिंदुओं को करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहेंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।